Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे most important MCQs on relation and function जो कि प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं। सारे क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहिए, कोई भी क्वेश्चन मिस नहीं करिएगा। और अगर आप मेरे साथ टेलीग्राम पे जुड़ना चाहते हो, टेलीग्राम पे जाओ, वहां पे सर्च करो Malik Tutorial और उस ग्रुप को आप ज्वाइन करो। और अगर आप मेरे complete video lectures on economics, mathematics and statistics देखना चाहते हो, डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी, जहां पे आपको detail video lecture plus MCQs सारे मिल जाएंगे। Now before discussing, सबसे पहले मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि इस टॉपिक पे मैंने ऑलरेडी थ्री Video lectures upload किए हैं, उसको जरूर देखिएगा। Now let us start with the question number one. हमारे पास क्वेश्चन है, if x upon three plus one y minus two upon three is equal to five by three one by three. हमारे पास दो ऑर्डर्ड पेयर गिवन है और हमने फाइंड करनी है x एंड y की वैल्यू। ओके, नाउ हमें एक प्रॉपर्टी पता है ऑर्डर्ड पेयर की, जब ऑर्डर्ड पेयर आपस में इक्वल होते हैं तो उनके जो कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है, यानी कि x upon three plus one ये इक्वल होगा फाइव बाई थ्री के, ठीक है। इनको जो कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट है, पहला पहले के साथ इक्वल होगा और सेकंड सेकंड के साथ इक्वल होगा, ठीक है। नाउ अब हम ये प्रॉपर्टी अप्लाई करेंगे और x और y की वैल्यू फाइंड करेंगे। तो आइए हम करते हैं। सबसे पहले हमने क्या किया, x by three plus one is equal to five by three, मैंने पहले वाले को लिया, उसके बाद सेकंड वाले को y minus two by three is equal to one by three, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैंने क्या किया है, मैंने लिखा है x by three plus one is equal to five by three, ठीक है। इसका हम एलसीएम निकालेंगे। अब एलसीएम कैसे निकालेंगे, शॉर्ट में आपने इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर देना है, फिर इसी को आपने इसके साथ भी मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। तो वो क्या बनेगा, बनेगा x प्लस थ्री, ठीक है, इज इक्वल टू, अब जब आप इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करोगे ऐसे, तो ये वाला थ्री और ये थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास क्या बचेगा, x plus three is equal to five, ठीक है। इसी तरह से सेकंड वाले एलिमेंट को भी कर दो आप। सेकंड वाले एलिमेंट में क्या रहेगा, y minus two by three is equal to one by three, ठीक है। अब आपने क्या करना है, इसको इसके साथ भी मल्टीप्लाई करो और इसको इसके साथ भी मल्टीप्लाई कर दो, तो हमारे पास बनेगा three y minus two is equal to, अब जब इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करोगे तो ये और थ्री, ये थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास क्या बचेगा, Three y minus two is equal to one. Okay, उसके बाद जो हमारे पास x plus three is equal to five रहा है, तो जब थ्री को आप राइट साइड में शिफ्ट करोगे तो हमारे पास जो थ्री का पीछे जो प्लस था ये अब माइनस बन जाएगा। साइन चेंज हो जाते हैं जब हम ट्रांसफर करते हैं इज इक्वल टू के दूसरे साइड, तो ये बनेगा फाइव माइनस थ्री, तो फाइव माइनस थ्री कितना आएगा, टू। हेंस हमारे पास एक्स कितना आ गया, टू आ गया। ओके, अब हमारे पास सेकंड वाला है three, three y minus two is equal to one, इसको इस साइड शिफ्ट करो, ठीक है, हमारे पास बनेगा थ्री वाई। अब यहाँ पे, यहाँ पे नेगेटिव है, ठीक है, तो लेफ्ट राइट साइड जाके क्या बनेगा, पॉजिटिव बनेगा, वन प्लस थ्री, ठीक है, तो हमारे पास क्या बनेगा, three y is equal to three, ये थ्री और ये थ्री कैंसिल हो गया, तो y is equal to one, required answer. तो हमारे पास क्या आ गया, x is equal to two and y is equal to one, hence A option is the correct answer. Next हमारे पास क्वेश्चन है, हमारे पास एक सेट गिवन है ए माइनस वन एंड टू, हमने कार्टेशियन प्रोडक्ट फाइंड करना है, A Cartesian product, A Cartesian product A, ठीक है। अब हम इसको कैसे करते हैं, सबसे पहले हम दो को पकड़ेंगे, ए क्रॉस ए को, यानी कि ए कार्टेशियन प्रोडक्ट ए, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने किया हुआ है, देखो ए मैंने लिखा और यहाँ पे भी मैंने ए लिखा, ठीक है। उसके बाद पहला हम पहले के साथ रखते हैं, ठीक है, फिर पहले को हम दूसरे साथ रखते हैं, ओके। इसी तरह से जो सेकंड है इसको हम पहले के साथ रखेंगे, फिर इस सेकंड को दूसरे के साथ रखेंगे, तो हमारे पास जो ऑर्डर्ड पेयर ऐसे बन जाएंगे, ओके। उसके बाद अब हमने क्या करना है, हमने करना है ए कार्टेशियन प्रोडक्ट ए, इसका कार्टेशियन प्रोडक्ट करना है ए के साथ, ठीक है, यानी कि हम करेंगे A Cartesian product A Cartesian product A, ठीक है। तो देखो इसका पहला एलिमेंट ले लो माइनस वन और इन दो एलिमेंट के पीछे रख दो, तो हमारे पास क्या बना, minus one minus one minus one, ठीक है। इसी तरह से सेकंड करो, इसी माइनस वन को इसके साथ भी रखो, ठीक है, फिर इसी माइनस वन को इसके साथ भी रखो, इसी माइनस वन को इसके साथ भी रखो, ओके। उसके बाद जो इसका वन है तो फिर उसको रखो पहले के साथ, फिर इसी वन को सेकंड के साथ, इसी वन को थर्ड के साथ, ठीक है। तो हमारे पास A Cartesian product, A Cartesian product ये कितना बन गया, हमारे पास बी ऑप्शन आ गया, hence B option is the correct answer. Next अब हमारे पास क्वेश्चन है, हमारे पास ए सेट गिवन है जिसके अंदर एलिमेंट्स है वन टू, बी सेट गिवन है जिसके अंदर एलिमेंट है थ्री फोर। हमने फाइंड करना है numbers of subsets A cross B, A cross B में कितने सबसेट्स बनेंगे, ठीक है। हम कैसे करेंगे, सबसे पहले हम फाइंड करेंगे कि ए कार्टेशियन प्रोडक्ट बी में कितने ऑर्डर्ड पेयर होंगे, ठीक है।
तो इसको हम कैसे करते हैं, हम देखते हैं एक एलिमेंट में कितने हैं, टू एलिमेंट्स हैं, और यहाँ पे भी टू एलिमेंट्स हैं। So two multiply by two which is equal to four, यानी कि ए कार्टेशियन प्रोडक्ट बी में नंबर ऑफ ऑर्डर्ड स्फीयर फोर होंगे। अब नंबर ऑफ सबसेट्स कितने बनेंगे, टू रेज टू पावर फोर, ठीक है। अब टू रेज टू पावर फोर कितना होता है, two multiply by two multiply by two multiply by two, two two jar four, four two jar eight, eight to jar sixteen, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे ये सिक्सटीन है, ठीक है। तो हमारे पास फिर बी ऑप्शन सिक्सटीन इसका करेक्ट आंसर है। यहाँ पे मुझे टाइपिंग एरर हुआ है। नाउ नेक्स्ट अब हमारे पास क्वेश्चन है, let A and B be two sets such that n of A is equal to three and n of B is equal to two. हमारे पास दो सेट गिवन है जहां पे number of elements in a set A तीन है और number of elements in a set B two है, और साथ में हमें Cartesian product of A B भी गिवन है। हमने फाइंड करना है कि ए, ए के एलिमेंट कौन-कौन से हैं और बी के एलिमेंट कौन-कौन से हैं, ठीक है। नाउ हम जानते हैं जब ए कार्टेशियन प्रोडक्ट बी हम करते हैं, जो ऑर्डर्ड पेयर में पहले एलिमेंट्स होते हैं वो सेट ए के होते हैं और जो दूसरे एलिमेंट होते हैं वो सेट बी के एलिमेंट होते हैं। तो पहला हो गया एक्स वाई जेड, ठीक है, ओके। तो दोनों पे यहाँ पे हमारे पास एक्स वाई जेड है। अब हम देखेंगे बी सेट में कौन-कौन एलिमेंट होंगे। तो हमारे पास यहाँ पे वन है, यहाँ पे टू है और वन है, यानी कि वन टू वन, ठीक है। बट यहाँ पे लिखा है कि N of B, number of sets in B सिर्फ टू है, तो इसका मतलब सिर्फ वन और टू हमारे पास है। Hence D option is the correct answer. Next हमारे पास क्वेश्चन है, हमारे पास फिगर गिवन है, हमने फाइंड करना है domain and range of the relation, ठीक है। फटाफट से इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में करिएगा, जल्दी कर दिएगा। देखो डोमेन क्या होता है, डोमेन होता है जिसकी कोई इमेज होती है, ठीक है, जो मैप क्या होता है बी सेट के साथ। तो यहाँ पे हमारे पास नाइन एट ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो देखो यहाँ पे भी है nine four nine twenty five और यहाँ पे भी हमारे पास फोर नाइन ट्वेंटी फाइव। उसके बाद अब देखेंगे हम रेंज, तो रेंज वो होता है जिसकी प्री इमेज होती है। तो फाइव हो गया, थ्री टू, ठीक है, फिर माइनस टू माइनस थ्री और माइनस फाइव, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हमारे पास यही सारे सेट एलिमेंट्स मिल जाएंगे। यहाँ पे जो एक्स्ट्रा है वो है वन, ठीक है, वन इसकी प्री इमेज नहीं है, ठीक है। तो ये हमारे पास रेंज नहीं आएगा, रेंज हमारे पास आएगा बी वाला, ठीक है। Hence B option is the correct answer.
नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, determine the domain and range of the relation defined by. हमारे पास क्वेश्चन गिवन है और ये क्वेश्चन मैंने आपको करने के, के लिए भी दिया था, बहुत सारे बच्चों का क्वेश्चन ये गलत हुआ है। हमारे पास Relation गिवन है, ठीक है, हमने डोमेन एंड रेंज फाइंड करना है। ओके, अब देखो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे x की वैल्यू पुट करते जाएँगे, ठीक है, बिकॉज हमारे पास जो, अ, सेट है ना वो रियल नंबर का सेट है, ये वाला सेट नहीं है। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो गए और उन्होंने एग्ज्यूम किया कि ये हमारे पास सेट है, ये सेट नहीं है बल्कि x इसमें बिलोंग करता है, ठीक है। तो हमारे पास जो डोमेन है वो तो सही है, 0 1 2 3 4 5 आएगा, बट रेंज क्या होगा, यहाँ पे x प्लस फाइव होगा x की जगह पे। देखो हमारे पास पहले मैंने 0 पुट किया तो ये बना 0 और 0 प्लस फाइव यानी कि 5, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जब मैंने 1 पुट किया तो मेरे पास क्या बन गया 6, बिकॉज हमने क्या करना है x प्लस फाइव करना है। इसी तरह से आगे मैंने ये किया है। तो हमारे पास जो पहले पहले एलिमेंट्स हैं वो हमारे पास क्या निकलेंगे, डोमेन निकलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने डोमेन लिख दिया। उसके बाद जो इस ऑर्डर्ड पेयर के सेकंड सेकंड एलिमेंट हैं वो क्या निकलेंगे, रेंज, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे भी रेंज लिख दिया। ओके, तो हमारे पास जो करेक्ट ऑप्शन है वो हमारे पास है फर्स्ट ए ऑप्शन, ठीक है। Hence A option is the correct answer. Next हमारे पास क्वेश्चन है, write the relation x x cube x is a prime number less than 10। हमारे पास एक ऑर्डर्ड पेयर है, Relation में हमने सिर्फ वो ऑर्डर्ड पेयर लेना है जहां पे x और x क्यूब आएगा, ठीक है। और x हमने क्या लेना है, प्राइम नंबर लेस देन 10। अब प्राइम नंबर्स वो नंबर होते हैं जिनके सिर्फ दो फैक्टर होते हैं, एक खुद अपने आप, ठीक है, और एक 1 के साथ। हमारे पास प्राइम नंबर लेस देन 10 कौन कौन से हैं, एक हमारे पास आ गया 2, दूसरा आ गया 3, फिर 5 और फिर 7। ये हमारे पास प्राइम नंबर्स हैं। अब देखो हमने सिर्फ वही प्राइम नंबर पुट करने हैं। जब यहाँ पे आप प्राइम नंबर पुट करोगे 2, तो यहाँ पे बनेगा 2 का क्यूब। 2 का क्यूब कितना होता है, 8 होता है, ठीक है। तो पहला हमारे पास 2 8 आएगा, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, ओके। उसके बाद दूसरा हमारे पास क्या आएगा, 3 और 3 का क्यूब, यानी कि 3 और 27, बिकॉज 3 का क्यूब कितना होता है, 3 मल्टीप्लाई बाई 3 मल्टीप्लाई बाई 3, तो 27 यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है। उसके बाद क्या आएगा हमारे पास, 5, ठीक है, 5 और 125, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे है, यहाँ पे इन्होंने लिखा है 464, बट 4 हमारे पास प्राइम नंबर नहीं होता है, वो हमारे पास क्या है, कंपोजिट नंबर है। तो हमारे पास यहीं से पता चल गया कि A option is the correct answer.
नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, let f of x is equal to x square and g of x is equal to two x plus one be two real function. हमारे पास दो फंक्शंस गिवन है, हमने फाइंड करना है addition of these two function. ठीक है, अब हम इसको कैसे करते हैं, बहुत ही सिंपल है। F plus g of x ये होता है equal f of x plus g of x. अब करो आप फटाफट से प्लस, एफ ऑफ एक्स क्या हमारे पास है, x square, so x square plus two x plus three, sorry two x plus one. ठीक है, तो x square plus two x plus one, तो हमारे पास बी ऑप्शन क्या है, करेक्ट आंसर है। ये हमारे पास ए यहाँ पे मुझे मिस्टेक हुआ है। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है the domain and range of the following real function. हमने फाइंड करना है डोमेन एंड रेंज, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है। बहुत ही आराम से समझिएगा। मैंने आपको मॉडुलस फंक्शन पढ़ाया था। मॉडुलस फंक्शन में हमारे पास इस तरह का फंक्शन होता है, एफ ऑफ एक्स, एक्स आता है जब हमारे पास x greater than or equal to zero होता है, फिर माइनस एक्स आता है जब हम एक्स की वैल्यू लेस देन ज़ीरो लेते हैं। ठीक, अब हमारे पास जो मॉडुलस है वो है माइनस मॉड एक्स। ठीक है, तो हम मॉड एक्स को क्या करेंगे, माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे। जब हम बाहर से मल्टीप्लाई करेंगे तो अंदर से भी आएगा। ठीक है, ओके। अब देखो जो डोमेन है वो तो सेट ऑफ रियल नंबर्स आएगा, बिकॉज यहाँ पे लिखा है रियल फंक्शन, तो डोमेन तो सेट ऑफ रियल नंबर आएगा। तो डोमेन ये, ये और ये जो हमारे पास बी वाला है ये पहले ही कैंसिल आउट हो जाएगा, बिकॉज यहाँ पे सिर्फ लिखा है नेगेटिव रियल नंबर, हमारे पास सारे रियल नंबर आएंगे। ओके, उसके बाद जब यहाँ पे देखोगे आप तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, x की वैल्यू या तो जीरो होनी चाहिए या ग्रेटर देन जीरो। लेकिन अगर माइनस एक्स में आप वैल्यू ग्रेटर देन जीरो लोगे, अगर आप हंड्रेड लोगे तो माइनस हंड्रेड बनेगा। कुछ भी वैल्यू लो तो वो हमेशा क्या बनेगी, नेगेटिव बनेगी। ठीक है, उसके बाद सेकंड केस में जब आप वैल्यू लेस देन जीरो लोगे तो लेस देन जो भी वैल्यू आएगी वो भी क्या आएगी, नेगेटिव ही आएगी। ठीक है, तो हमारे पास सिर्फ नेगेटिव वैल्यूज आएंगी और एक बेचारा जीरो आएगा। ठीक है, तो हमारे पास जो करेक्ट ऑप्शन आएगा वो हमारे पास क्या आएगा, पहला वाला ऑप्शन आएगा, domain set of real number आएगा और रेंज हमारे पास क्या आएगा, माइनस इन्फिनिटी से लेके जीरो तक। अब आप मुझे बताओगे कि सर सी ऑप्शन भी तो वैसा ही है, सी ऑप्शन क्यों नहीं आएगा? अब देखो सी ऑप्शन इसलिए नहीं आएगा बिकॉज यहाँ पे हमारे पास क्लोज्ड इंटरवल है और इस क्लोज्ड इंटरवल का मतलब ये होता है कि माइनस भी इसी के अंदर क्या हो जाएगा, जो माइनस इन्फिनिटी भी इसी अंदर इंक्लूड हो जाएगा, लेकिन इन्फिनाइट हम वैल्यू नहीं लेते हैं। ये जो यहाँ पे है ना ओपन वाला, ये ऐसा वाला साइन, तो इसका मतलब है माइनस इन्फिनिटी इंक्लूड नहीं होगा, बाकी सारे एलिमेंट्स आएंगे। Okay, hence A option is the correct answer.
नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है the domain and range of the following real function. हमारे पास क्वेश्चन गिवन है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी कई बार एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है। हमारे पास गिवन है under root nine minus x square, ठीक है, हमने इसका डोमेन एंड रेंज फाइंड करना है। नाउ जब हमने फंक्शन पढ़ा था तो मैंने आपको बताया था कि हम कोई भी वैल्यू अपनी मर्जी से वैल्यू पुट नहीं करेंगे फंक्शन के अंदर, बिकॉज वो फंक्शन तब होगा जब हम उसके अंदर कोई इनपुट डालेंगे और आउटपुट निकलेगा, ठीक है। यहाँ पे हमने क्या चीज़ याद रखनी है, रूट के अंदर या तो वैल्यू जीरो आनी चाहिए या जीरो से बड़ी आनी चाहिए, बिकॉज अगर जीरो से छोटी आएगी, नेगेटिव वैल्यू आएगी, वो हमारे पास इमेजिनरी नंबर बनेगा, ठीक है। तो इसलिए हम क्या करेंगे, हम लिखेंगे nine minus x square greater than or equal to zero, okay. अब देखो इसको जब मैं इस साइड शिफ्ट करूंगा ये बनेगा nine greater than or equal to x square, ठीक है। तो हमारे पास ये क्या बनेगा, इसको जब स्क्वायर को इस साइड में ट्रांसफर करूंगा तो ये बनता है रूट, प्लस माइनस रूट बनता है। क्या बनता है, प्लस माइनस रूट। तो प्लस माइनस रूट नाइन, तो प्लस माइनस रूट नाइन कितना होता है, ये होता है हमारे पास थ्री के इक्वल, तो प्लस माइनस थ्री। इसका मतलब हमारे पास जो वैल्यू लाई करेगी वो माइनस थ्री से लेके प्लस थ्री तक, ओके। तो ये हमारे पास निकल गया, डोमेन निकल गया, ओके। अब आपने रेंज फाइंड करना है। रेंज अब डिपेंड करेगा डोमेन पे, बिकॉज जैसा इनपुट होगा वैसा ही आउटपुट निकलेगा। अब देखो जब भी आप माइनस थ्री से लेके थ्री तक वैल्यू पुट करोगे, माइनस थ्री से लेके माइनस वन तक सेम वैल्यू आएगी जैसे वन से लेके थ्री तक, बिकॉज अगर आप वन का स्क्वायर करोगे वो भी वन ही आएगा, माइनस वन का स्क्वायर करोगे तो वो भी हमारे पास वन ही आएगा, ठीक है। उसके बाद जीरो, जब आप जीरो पुट करोगे तो यहाँ पे आएगा कुछ अलग वैल्यू आएगी, तो हमारे पास जो रेंज निकलेगा ना वो जीरो से लेके थ्री तक निकलेगा। अब आप बताओगे कि sir minus one minus two minus three range के अंदर क्यों नहीं आएंगे, बिकॉज अगर उनका आप स्क्वायर करोगे, जैसे माइनस टू का स्क्वायर करो कितना बनेगा फोर, तो वही हमारे पास टू का भी स्क्वायर बन गया फोर, तो हमारे पास जो रेंज है वो निकलेगा जीरो से लेके थ्री तक, ओके। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है let R be a relation in the set. हमारे पास एक सेट गिवन है, उसके बाद रिलेशन हमारे पास यहाँ पे गिवन है, हमने फाइंड करना है चूज द करेक्ट ऑप्शन। अब हमारे पास जो फंक्शन गिवन है आप इसमें देखो कौन रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक एंड ट्रांजिटिव है, ठीक है। सबसे पहले हम देखेंगे रिफ्लेक्सिव। अब रिफ्लेक्सिव कैसे देखते हैं हम, सेट में जो जो एलिमेंट है वो अपने आप से रिलेटेड होना चाहिए, यानी वन वन भी होना चाहिए, टू टू होना चाहिए, थ्री थ्री भी होना चाहिए और फोर फोर भी होना चाहिए। चेक करो, वन वन भी है, फोर फोर भी साथ में ही है और थ्री थ्री भी है और यहाँ पे टू टू भी है, ठीक है। इसका मतलब रिफ्लेक्सिव हो गया, ठीक है। तो हमारे पास जो सी ऑप्शन था नॉट रिफ्लेक्सिव, ये कैंसिल हो गया।
अब आते हैं हम नेक्स्ट पे। अब हमने चेक करना है सिमेट्रिक। सिमेट्री में क्या चेक करते हैं, अगर ए रिलेटेड है बी के तो बी भी रिलेटेड होना चाहिए ए के, यानी कि अगर हमारे पास वन टू अवेलेबल है तो टू वन भी होना चाहिए, लेकिन टू वन आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगा। इसका मतलब रिफ्लेक्सिव है बट सिमेट्रिक नहीं है, ठीक है। तो देखो सिमेट्रिक नॉट सिमेट्रिक यहीं पे लिखा है, तो हमें पता चल गया बी ही ऑप्शन इसका आंसर होगा। अब हम चेक करते हैं ट्रांजिटिव भी, तो देखो वन टू, ठीक है। अब हमारे पास दूसरा टू टू भी रिलेटेड है, अब वन टू होना चाहिए तो वन टू भी है, ठीक है। उसके बाद कोई और ले लो, जैसे हमारे पास वन थ्री, वन थ्री के साथ रिलेटेड है और थ्री थ्री के साथ रिलेटेड है और वन थ्री के साथ रिलेटेड है। हैंस हमारे पास क्या हो गया, reflexive and transitive but not symmetric. B option is the correct answer. Next हमारे पास क्वेश्चन है, let R be the relation in the set N given by. हमारे पास Relation गिवन है A is equal to B minus two और बी हमने लेना है ग्रेटर देन सिक्स। ये चीज आप याद रखिएगा, ग्रेटर देन सिक्स। जब भी आप क्वेश्चन को पढ़ो तो उसको कंप्लीट पढ़ो। Choose the correct answer. अब देखो हमने इस तरह का ऑर्डर्ड पेयर लेना है जहां पे ए किसके इक्वल होगा, बी माइनस टू के इक्वल होगा। अब देखो अगर हम पहला देखते हैं तो two is equal to four minus two, ठीक है, तो बिल्कुल ये वाला सही है। बट यहाँ पे जो एडिशनल कंडीशन है ना कि बी जो है ग्रेटर देन सिक्स होना चाहिए, लेकिन बी यहाँ पे क्या है, लेस देन सिक्स, तो ये वाला ऑप्शन कैंसिल आउट हो जाता है, ठीक है। अब इन ऑप्शन में से आप मैच करो कौन ऑप्शन मैच हो रहा है। तो देखो हमारे पास जो सी ऑप्शन है ना, यहाँ पे देखो ए हमारे पास सिक्स है और बी हमारे पास एट है, तो हमारे पास एट माइनस टू, तो ये हमारे पास सेटिस्फाई हो रहा है। Hence C option is the correct answer. Next हमारे पास क्वेश्चन है, हमारे पास फंक्शन गिवन है और डिफाइंड है f of x is equal to three x. Choose the correct answer. अब हमने ये बताना है इसमें कौन सा मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है, तो फटाफट से इसका आंसर करिएगा। देखो एफ ऑफ एक्स हमारे पास है थ्री एक्स। जब यहां पे आप कुछ भी वैल्यू यहां पे पुट करोगे रियल नंबर से, तो हर एक रियल नंबर के लिए डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू आएगी। ओके, हेंस हमारे पास वन वन हो गया। उसके बाद हमारे पास जो ये फंक्शन हो गया होगा ना, हमारे पास जो रेंज होगा, जो हमारे पास कोडोमेन होगा, हर एक की यहाँ पे प्री इमेज होगी, ठीक है। तो हेंस हमारे पास जो करेक्ट ऑप्शन है वो आएगा f is one one and onto. क्यों? बिकॉज आप कोई भी रियल नंबर यहां से ले लो, उसकी आपको जरूर आपको प्री इमेज मिलेगी। A option is the correct answer.
नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, हमारे पास फंक्शन डिफाइंड है फिर से f of x to x, x raised power four, choose the correct answer. अब देखो हमारे पास यहाँ से रियल नंबर पड़ेंगे और यहाँ से भी रियल नंबर होंगे, ठीक है। अब देखो जब आप एक्स रेज्ड पावर फोर करोगे तो उस केस में हमारे पास जब भी नेगेटिव यहाँ से हम डालेंगे तो उसका भी आगे क्या निकलेगा, पॉजिटिव ही निकलेगा, बिकॉज पावर क्या है, इवन पावर है। इवन पावर हमेशा नेगेटिव को भी पॉजिटिव बना देती है। तो यहाँ पे हमारे पास जो नेगेटिव एलिमेंट्स रहेंगे, ठीक है, एक तो उनकी भी प्री इमेज नहीं होगी, उसके बाद यहाँ से भी जो हमारे पास नेगेटिव होंगे उनकी भी पॉजिटिव आएगी और पॉजिटिव वालों की भी पॉजिटिव आएगी। हेंस हमारे पास न ही ये वन वन है और न ही ये ऑन टू है, ठीक है। F is neither one one nor onto. अब क्यों नहीं होगा, बिकॉज सबसे पहले आप ये बताओगे कि जो हमारे पास सेट ए है वहां पे जो नेगेटिव एंड पॉजिटिव एलिमेंट है दोनों की एक ही इमेज आएगी। उसके बाद यहाँ पे बेचारे जो नेगेटिव वाले हैं उनकी कोई प्री इमेज है ही नहीं, ठीक है, इसीलिए ना ही ये वन वन है और ना ही ये ऑन टू है। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, हमारे पास डिफाइंड फंक्शन है r minus minus four by three, ठीक है, to R defined by f of x equal to four x upon three x plus one. बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जामिनेशन में पूछा गया है, ठीक है। अब देखो इसका मतलब क्या हुआ कि हम सारी वैल्यूज लेंगे, सिर्फ माइनस फोर बाई थ्री नहीं लेंगे। अब ये क्यों नहीं लेंगे, बिकॉज अगर आप यहाँ पे देखो माइनस फोर बाई थ्री करोगे ना, ये और ये कैंसिल आउट हो जाएगा, हमारे पास यहाँ पे बचेगा माइनस फोर प्लस फोर, तो जीरो आएगा अपान में, इसलिए ये हम नहीं लेते हैं। हमने इसका क्या करना है, इनवर्स फाइंड करना है। अब इनवर्स हम फाइंड कैसे करते हैं, हमें पता है जब हम वन वन और ऑन टू लिखते थे तो ऑन टू में कैसे लिखते थे, f of x is equal to y लिखते थे, ठीक है। अब हमारे पास एफ ऑफ एक्स क्या है, वो वाई के इक्वल है, ओके। हम क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे y is equal to four x upon three x plus one. अब सिंपल मैं आपको बताऊंगा कि जब भी आपको इस टाइप के क्वेश्चन आए, आपने इनवर्स फाइंड करना है, तो आपने क्या करना है, आपने लिखना है x इज इक्वल टू, यानी कि जो हमारे पास गिवन फंक्शन होगा उसको लिखना है इन टर्म ऑफ वाई। अभी ये इन टर्म ऑफ एक्स है ना, आपने इसको चेंज करके इन टर्म ऑफ वाई लिखना है। अब उसको कैसे लिखोगे अभी मैं आपको बताता हूं। देखो इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, तो हमारे पास क्या बन गया, three x y plus four y is equal to four x. अब आपने क्या करना है, four x is equal to लिखना है, तो उसको कैसे करोगे आप, जो एक्स वाले हैं ना उनको एक ही साइड ले लो, तो मैंने यहाँ पे लिया है, तो हमारे पास क्या बन गया, मेरे पास बन गया फोर एक्स minus three x y, ठीक है, इज इक्वल टू, और इसको अलहदा कर दिया तो हमारे पास बन गया फोर वाई। इसको मैंने यहीं पे रखा, थ्री को इस साइड ले लिया। अब यहाँ पे दोनों जगह एक्स है तो एक्स को आप कॉमन निकालो। जब आप एक्स को कॉमन निकालोगे तो हमारे पास क्या बचेगा, x into four minus three y, ठीक है। उसके बाद हमारे पास ये आ गया, उसके बाद इसको इसके साथ जब लोगे तो अपान में आएगा, तो x is equal to four y upon four minus three y. Hence हमारे पास ये क्या निकल गया, रिक्वायर्ड इनवर्स निकल गया। सिंपल, जब भी आपको इनवर्स फाइंड करना है आपने क्या करना है, उसको इन टर्म ऑफ वाई लिख देना है। जब उसको इन टर्म ऑफ वाई लिख दोगे तो आपके पास रिक्वायर्ड आंसर आ जाएगा। तो हमारे पास जो गिवन ऑप्शन है वो हमारे पास है B option is the correct answer. Next हमारे पास क्वेश्चन है, हमारे पास फंक्शन गिवन है एफ ऑफ एक्स, हमने फाइंड करना है एफ कंपोजिशन एफ, ठीक है। अब एफ कंपोजिशन एफ कैसे फाइंड करेंगे, सबसे पहले हम जो एफ कंपोजिशन एफ है उसको हम इस तरह से लिखते हैं, ठीक है। अब हमारे पास जो एफ ऑफ एक्स है वो यहाँ पे गिवन है, तो हमने इधर अंदर लिख दिया इसकी जगह। अब देखो हमारे पास अभी तक एफ के अंदर क्या था, एक्स था और ये वैल्यू थी, बट अभी एक्स के पास ये सारी वैल्यू है, तो हम एक्स की जगह पे ये कंप्लीट वैल्यू रख ले, रख देंगे, ठीक है। तो थ्री, ठीक है, यहाँ पे थ्री आ गया, माइनस, अब एक्स है ना तो एक्स की जगह पे ये सारा रख दो अंदर वाला, तो हमारे पास आ गया three minus x raised power three, ठीक है। उसके बाद होल पावर वन बाई थ्री कंप्लीट, यहां से लेके यहां तक। अब इसको अंदर से सिंप्लीफाई करो, ये हमारे पास बनेगा <clears throat> थ्री माइनस थ्री, ठीक है, थ्री माइनस थ्री जीरो हो गया, यहाँ पे x cube raised power one by three, तो ये पावर और ये पावर कैंसिल, हमारे पास बच गया x. Hence C option is the correct answer. Next हमारे पास क्वेश्चन है number of binary operation on the set A B. बहुत ही ज्यादा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। हमने फाइंड करना है कि ए सेट हमारे पास सेट है ए बी, इस पे कितने बाइनरी ऑपरेशंस बनेंगे। अब हम उसको हम कैसे फाइंड करते हैं, सबसे पहले आप देखो ए क्रॉस, ये हमारे पास ए सेट है, ए क्रॉस ए में कितने एलिमेंट होंगे, ठीक है, ए क्रॉस ए में फोर एलिमेंट होंगे, बिकॉज यहाँ पे भी टू है उसमें भी टू होंगे, टू मल्टीप्लाई बाई टू, ठीक है, कितने एलिमेंट होंगे, फोर एलिमेंट होंगे। हमारे पास जो number of binary operation on the set A B वो बनेंगे टू रेज टू पावर फोर, ठीक है, तो टू रेज टू पावर फोर मतलब sixteen. Hence B option is the correct answer. Next हमारे पास क्वेश्चन है, हमारे पास एक सेट गिवन है, उसमें तीन एलिमेंट्स हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। उसके बाद सेट बी है, उसके अंदर फोर एलिमेंट्स गिवन है। हमने फाइंड करना है number of injective mapping that can be defined from A to B, यानी कि ए टू बी कितनी वन वन मैपिंग बन सकती है। तो उसको हम कैसे निकालते हैं, देखो हमारे पास ए सेट है और बी सेट है, सॉरी हमारे पास एक सेट है और दूसरा सेट है। पहले सेट में हमारे पास तीन एलिमेंट हैं, ठीक है। उसके बाद बी सेट में हमारे पास 4 एलिमेंट हैं, 4 एलिमेंट है, ठीक है। अब हमने क्या निकालना है, 1 1 निकालना है। ओके, तो 1 1 के लिए आप सबसे पहले आप क्या करोगे, जो 4 है ना उसके पास कितने ऑप्शन है, उसके पास 4 ऑप्शन है, 4 में से किसी के साथ भी मैप हो सकता है, तो आपने लिखना है वो 4। अब बताओ, जब पहला वाला अगर लेट सपोज इसके साथ मैप हो गया, अब दूसरे के लिए कितने पॉसिबल चांसेस हैं, या इसके साथ भी मैप हो सकता है, इसके साथ भी, या इसके साथ, तो इसके लिए कितने हैं, 3 पॉसिबल चांसेस हैं। हम इसको इसके साथ रख देते हैं। ओके, अब बताओ जो लास्ट वाला है अब उसके लिए कितने चांसेस हैं, किस किस के साथ वो मैच हो सकता है, या तो इसके साथ मैच होगा या इसके साथ, यानी कि 2 उसके हैं, इसके साथ कर दो तो हमारे पास आ गया 2, 4 थ्री ज़ार ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ार twenty four, hence C option is the correct answer. Simple, आपने क्या करना है, आपने देखना है कि जो पहले एलिमेंट है उनके कितने चांसेस दूसरे के साथ मिलने के हैं, यानी कि एक ही एक ही के साथ हमने लेना है, क्योंकि इंजेक्टिव है ना, 1 1 ही लेना है। Okay, hence C option is the correct answer. तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड क्लासमेट के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thanks for watching.